जो करते हैं अपने स्पेशल शो का स्पीट के आगे मौत है। खेल खेल में चार दोस्तों की मौत हो गई। बेहत दर्दनाक था ये वाक्या। दिवाली के दिन दोस्त का जनम दिन था। जनम दिन मनाकर आठ दोस्त एक कार में सवार हूकर उदेपुर से डोंगरपुर के लिए निकले। हाथ में मोबाइल, मोबाइल पर फेस्ट बुक लाइव और गाड़ी की रफतार 120 किलोमेटर प्रती घंटा। 120 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार और एक भयानक हाथसा। आठ दोस्तों में चारखी मौके पर मौथ। सावधानी हटी, दुरघटना घटी और जान गई। स्पीड के आगे मौथ है। उदेपुर में कार सवार आठ लड़कों में से चार की मौथ सड़क हदसे में हो गई। ये पूरी खबर हम आपको दिखाएंगे, लेकिन पहले हम आपको कुछ उधारण दे कर चौकाना चाहते हैं। क्या आपको पता है कि कारगल युद्ध में भारत के कितने सैनिक शहीद हुए थे। इस सवाल का जवाब है 527 पिछले चार साल में आतंकवाद की वजह से 3480 लोगों की मौथ हुए। यानि एक युद्ध में और आतंकवाद में जितने लोग मारे जाते हैं उससे कई गुना जादा लोग सड़क हादसों में मारे जाते हैं। सरकार की 2016 की रिपोर्ट के मुताबिक हर घंटे 55 सड़क हादसे होते हैं, जिसमें हर घंटे 17 मौथ होती हैं। साल 2016 में देश में 4,80,652 सड़क हादसे हुए थे, जिसमें 1,50,785 लोगों ने अपनी जानगादा ले यानि एक दिन में सड़क हादसों से 418 मौते होते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अधित्तक सड़क हादसे ओवर स्पीदिंग की बचह से हुए। और यही हुआ उदैपुर में 8 दोस्तों के साथ रिपोर्ट देखियों। दिवाली की खुश्यों भरी रात थी। कार में सवार 8 दोस्तों में एक दोस्त दिख्विजे का चनम दिन भी था। सभी दोस्त बेहत खुश्य थे। यह कार के अंदर की तस्वीरे हैं। हैरानी की बात है इस छोटी सी कार में 8 लोग सवार थे। तीन लोग आगे बैठे थे और 5 पीछे। यह सभी अपने दिवाली और बर्टे पाटी मना कर राजस्तान के दुंगरपुर से उदैपुर रोट पर ड्राइफ के लिए निकले। सोशल साइट फेस्बुक पर अपनी खुशियां शेयर कर रहे थे। फेस्बुक लाइफ कर रहे थे। खुशी मनाने के जोश में धोश खो बैठे। कार की रफतार 70 से बढ़ती हुई, 120 पहुशने में जरा भी वक्त नहीं लगा। कार चला रहे ललित से रफतार संभाली नहीं गई और आगे जा रहे ट्रक को पीछे से टक्कर मार दी। टक्कर इतनी भायनक थी कि आठ मैंसे चार दोस्तों की घटना स्थल पर ही मौत हो गे। तस्वीरें इतनी भायनक हैं कि आपको दिखाया भी नहीं जा सकता। कार की हालत देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कार के अंदर सवार लोगों का क्या हल हुआ होगा। बचे हुए चार दोस्तों में से दो की हालत बेहत गंभीर है। कार में सवार ये सभी दिगविजय के जन्द दिन पर उसे फेस्बुक पर लंबी उम्र की दुआ भीज रहे थे लेकिन दिगविजय तक दुआ पहुँश नहीं सकी कार हाथसे में दिगविजय सिंग, ललित तंबोली, चंदरवीर सिंग और महिपाल सिंग की मौत हो गई दिगविजय का जन्द दिन मनाने के बाद दिवाली की राद सभी आठ दोस्त मौज मस्ती के लिए कार से उधैपुर रोड में निकल पड़े हाथसे से पहले इन दोस्तों ने मिलकर पांच फेस्बुक लाइव किये सभी फेस्बुक लाइव मृतिक ललित तंबोली के फेस्बुक आईडी से किये गए पहला फेस्बुक लाइव ललित का अपने दोस्त के साथ बाइक पर था दूसरा फेस्बुक लाइव हाउजिंग बोट कॉलोनी में आतशबाजी का था तीसरा फेस्बुक लाइव दिवाली की बधाई का था चौथा फेस्बुक लाइव दोस्त दिगुजे सिंग को जन्दिन की बधाई का था आखरी और पाँचवा फेस्बुक लाइव गुरुवार की रात करीब दो बचकर 27 मिनट पर कार के अंदर का है उदैपुर रोट का है उस वक्का है जब कार की रफ़तार बढ़ रही थे फेस्बुक लाइव में सबसे पहले कार की स्पीड 70 किलो मीटर प्रती घंटे दिखाई दी देखते ही देखते असी को पार कर गई रफ़तार और बढ़ी 90 फिर 100 और जल्द ही 110 किलो मीटर प्रती घंटे पहुँच रही कार के अंदर आठो दोस्त अपनी तरफ बढ़ती मौत से बेफिक्र थे कार की रफ़तार 120 पहुँची और फिर एक जोरता टकाई सामने जा रहे ट्रक को कार ने पीछे से टक्तर मार दी चार दोस्त मर गए बाकी चार दोस्त हॉस्पिटल में हर सांस के लिए लड़ रहे हैं रवी शर्मा जी मीडिया उधैपूर राजस्थान